मेरे परिवार जनो, कॉंग्रेस की लूट नीती की वज़े से यहां राजस्तान में महंगाई इतनी अधिक है, यहां दूसरे राज्यों से पैट्रोल भी इसलिए महंगा है, क्योंकि यहां लूटेरी कॉंग्रेस की सरकार है. केंद्र सरकार अपनी तरफ से पैट्रोल के पैशे कम कर रही हैं, लेकिन यहां की कॉंग्रेस सरकार दाम गटाने के लिए तयार नहीं है. मैं राजस्तान से सटे हुए, बीजेपी राज्यों में पैट्रोल कितने रुपी प्रति लीटर है, यह आपको बताता हूँ. पास में यूपी में एक लीटर पैट्रोल सत्तानवे रुपीय याने 97 रुपीय के आसपास है. आपका उदर पडोसी गुजरात, गुजरात में एक लीटर पैट्रोल 57 रुपीय याने 97 के आसपास है. आपके उपर की तरफ आपका पडोसी हरियाना एक लीटर पैट्रोल 97 रुपीय के आसपास. तीनों पडोसी 97 रुपीय ये लीटर का पैट्रोल और ये राजस्तान में देखें कैसी लूट चली है, राजस्तान में कॉंगरेस सरकार एक लीटर पैट्रोल का 109 रुपीय के आसपास लेता है. याने हर लीटर पर 12 रुपीय आपके जेब से मारती है, कॉंगरेस. मैं आज आपको वादा करता हूँ, कॉंगरेस सरकार आपसे पैट्रोल का पैशा लुट कर अपने नेताओं के तीजोरी में भर रहा है. मेरा वादा है, राजस्तान में बीजेपी सरकार बनते ही, कॉंगरेस का ये खेली भी खत्म किया जाएगा. और मैं आपको विश्वा दिलाता हूँ, बाजपा की सरकार बनते ही, पैट्रोल के दामों की तुरंत समिक्षा की जाएगी, और जल्द से जल्द, लोग हित में निर्णे भी किया जाएगा. और ये भी मोदी की गारंटी है.